बच्चों, आज हम भेड़े और भेड़िए नामक कहानी के शीर्षक की सार्थकता पढ़ते हैं। तो यह प्रतीकात्मक लेख भेड़े और भेड़िए लेख ये दिखाता है कि किस प्रकार प्रजातंत्र के नाम पर भ्रष्ट व्यवस्था को पोषित पाला जाता है। इस लेख में भेड़े सामान्य और भोली भाली, सरल और विश्वास पात्र जनता तथा भेड़िए, ढोंगी, धोखेबाज, स्वार्थी और चालाक नेताओं का प्रतीक है। किस प्रकार अच्छा शासन, सबका योगदान और अधिकार देने के नाम पर ये नेता उनके साथ छल धोखा करते हैं। रक्षक के नाम पर ये भक्षक बन जाते हैं। इस स्वार्थ सिद्धि में, इस स्वार्थ सिद्धि में चापलूस वर्ग, खुशामद करने वाला वर्ग भी इनकी सहायता करता है। प्रस्तुत लेख में वन प्रदेश में प्रजातंत्रात्मक शासन व्यवस्था की स्थापना की घोषणा की जाती है। प्रजातंत्रात्मक जिसमें जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों का शासन हो, वहाँ भीड़ें ज्यादा है पर वह मूर्ख और निर्बल है, निर्बल कमजोर है। भेड़ों की, भेड़ियों की संख्या कम होने के बावजूद भी वह चतुर और बलशाली ताकतवर हैं, पर प्रजातंत्र के नाम पर उनकी नींद उड़ जाती है क्योंकि उनकी संख्या कम है और बहुमत भेड़ों को ही मिलेगा, बहुमत वोट जो है भेड़ों को ही मिलेगा। फिर उनका क्या होगा? उनकी चिंता का समाधान हल करने के लिए बूढ़ा सिहार मसीहा उनका मित्र और दोस्त बनकर उनके समक्ष सामने उपस्थित हुआ। वह भेड़ों की मानसिक और शारीरिक ताकतों से भली भांति परिचित था। उसने भेड़ियों को, भेड़िए को संत का रूप दे दिया तथा अन्य तीन सिहारों को पीले, नीले और हरे रंग में, हरे रंग में रंग कर क्रमशः कवि, क्रमशः कवि तथा विचारक, पत्रकार एवं धर्मगुरु बनाकर भेड़ों के सामने प्रस्तुत किया। उसने भेड़ों से ये भी कहा कि भेड़िया अब अहिंसावादी हो गया है, उसने मांस खाना छोड़ दिया है, ये अब हफ्ते भर से सिर्फ क्या खा रहा है, घास खा रहा है। भेड़िए जाति द्वारा भेड़ों पर किए गए अत्याचार से ये अत्यंत बहुत अधिक दुखी है और पश्चाताप करना चाहता है। अपने बुरे कर्मों का क्या करना चाहता है, अपने उनकी जाति द्वारा किए गए बुरे कर्मों का अब यह पश्चाताप करना चाहता है। और अंततः कवि एवं विचारक जो है, जो क्या है, पीला सिहार क्या है, कवि एवं विचारक भेड़ों की मानसिकता को परिवर्तन करने, पत्रकार के लुभावने प्रचार तथा धर्मगुरु के कोरे पखंड में भोली भाली भेड़ें उलझ की और उन्होंने भेड़िए को अपना प्रतिनिधि चुन लिया। परिणाम ये हुआ कि भेड़िए द्वारा बनाए गए कानून के अनुसार पुनः नाश्ते व खाने में भेड़ों को भेड़ियों के सामने प्रस्तुत किया जाने लगा। इस प्रकार रक्षक ही भक्षक, रक्षा करने वाला ही उनका भक्षक, उनको खाने वाला बन बैठा। वर्तमान शासन व्यवस्था भी इसी सिद्धांत पर आधारित है। भोली भाली जनता इन नेताओं की लच्छेदार लच्छेदार चिकनी लच्छेदार का अर्थ है चिकनी चुपड़ी बातों में आ जाती है और उन्हें अपना प्रतिनिधि बनाकर भेज देती है। फिर उनके ही अत्याचार के बोझ तले पिसती चली जाती है। अतः इस लेख का शीर्षक पूर्णतया सार्थक है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।